दोस्तों लास्ट मंथ मैंने एक अपडेट डाला था जो कि जापान से था। जापान की कई त, कई नहीं तकरीबन सभी जो ऑटो कंपनीज है, चाहे वो टू व्हीलर्स मैन्युफैक्चरर्स हैं, थ्री व्हीलर, फोर व्हीलर्स, उन्होंने एग्री उन आपस में एक एग्रीमेंट किया था। एग्री थे कि जो battery का साइज है, battery standardization के लिए वो सब एग्री हो गए थे। मतलब सीधी सी बात, अगर अगर आप इलेक्ट्रिक कार बना रहे हो तो उसमें एक जैसा ही battery साइज वहां पर रखा जाएगा। अगर आप टू व्हीलर बना रहे हो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज, तो वहां पर भी battery साइज को सेम रखा जा सकता है। उसके बीच की केमिस्ट्री डिफरेंट हो सकती है, बट ओवरऑल साइज है वो सेम रखा जाएगा। इसका बेनिफिट क्या था? इसका बेनिफिट क्या था कि जो उसकी प्रोडक्शन थी इन बैटरीज की, उसको स्पीड अप किया जाना था। लार्ज स्केल पर ये बैटरीज बनाई जानी थी, जिससे और, और कम समय में ज्यादा प्रोडक्शन होनी थी, जिसका सीधा असर battery के प्राइस पर पड़ना था। और हम सब जानते हैं कि 40 टू 50% प्राइस इन बैटरीज का ही होता है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में। तो ऐसे में ओवरऑल इलेक्ट्रिकल व्हीकल का प्राइस भी काफी डाउन होना था। वो बिल्कुल वो कंपनीज, जापानीज कंपनीज इस पर लगी हुई हैं, काम कर रहा है। लेकिन आज का अपडेट india से है और सेम इसी तरह का अपडेट है, और बिल्कुल मैं इस अपडेट को एक रेवोल्यूशनरी स्टेप भी मान रहा हूं। जो मेन बड़ी indian auto companies हैं लाइक महिंद्रा, टीवीएस, ओकिनावा, ashok leyland और एक्साइड, इन सब ने एग्री किया है आपस में कि ये battery और चार्जर यूनिट के standardization पर ये मिलकर काम कर रही हैं। ऑलरेडी आईआईटी मद्रास में इस पर सीरीज ऑफ पायलट टेस्टिंग चल रही है, स्पेशली टू और थ्री व्हीलर्स पर, और जिसके रिजल्ट है वो काफी पॉजिटिव आए हैं। इसके अलावा अगर बात करें battery standardization की, ये काफी हेल्पफुल रहता है in case of battery swapping system. बिल्कुल आ, कई आ, अब अभी आने समय में हो सकता है कि हमें ये ऑप्शन भी मिले कि आप जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स है बिना battery के भी खरीदें। अभी battery की आप नई battery खरीदने की जगह उसको battery swapping करवाते रहे, जब भी आपकी battery की चार्जिंग खत्म हुई वहां पर battery swapping स्टेशन पर जाकर नई battery को आप चेंज करवाए। इससे ओवरऑल जो गाड़ी आप हाफ प्राइस पे आपको गाड़ी मिल जाएगी और आपको चार्जिंग का भी झंझट नहीं रहेगा। आप सीधा जाइए battery swapping स्टेशन पर जाइए और अपनी वहां पर battery चेंज करवाते रहिए। इसके अलावा Sun mobility और ashok leyland काफी बड़े लेवल पर battery swapping system पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा Sun mobility और ओला इलेक्ट्रिक के साथ भी काम कर रहे हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि सीधा जो battery standardization है या अदर जो भी कंपोनेंट है उनका standardization वो सभी के लिए बेनिफिट है, चाहे वो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स हो या एंड यूजर। बेनिफिट यहाँ सभी को होने वाला है। अगर हम वाकई ही, मेरा मानना है कि अगर हम सच में चाहते हैं कि भारत एक global electrical vehicle manufacture hub बने, तो इस तरह के जो अपडेट है, जो ये standardization है, अगर इसको वाकई ये सक्सेस मिलती है, इसको अप्लाइड किया जाता है, तो आने वाले साल में हम देखेंगे ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हमें रोड पर दिखेंगे। इसके अलावा जो ऑटो कंपनीज आपस में ज्वाइंट वेंचर कर रही हैं, like Tata Motors already Chery motor के साथ ज्वाइंट वेंचर कर चुका है, महिंद्रा भी कंफर्म किया कि वो भी ज्वाइंट वेंचर के लिए तैयार है और मिलकर एक प्रोडक्ट अफोर्डेबल एक प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करना चाहते हैं, तो इस तरह के ज्वाइंट वेंचर भी काफी हेल्पफुल रहेंगे। तो ये था ओवरऑल। आपका इन चीजों के बारे में क्या ख्याल है, कमेंट जरूर कीजिए। आपके कमेंट से मुझे काफी हेल्प मिलती है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।